सत्र में द्यागे 23 में सलोक में कहता हूँ सचीदा नंद घनबरम की साधना का ओम तत सतीती निर्दे सेवर मुने तरविद समरता है उस सचीदा नंद घनबरम के पास जाने का पूर्ण मुक्स प्राप्त करने का उसको पाने का तीन मंतर की साधना है ओम तसर पुरुस का तत ये सांकेत है ये अक्सर पुरुस का मंतर है और सत भी सांकेती का ये परम अक्सर पुरुस का मंतर है इन तीनों की मजदूरी करने से, साधना करने से, कमाई करने से, भक्ती की सक्ती से, हम सत लोग जाएंगे. गीता जिद्ध है नमर आठ के स्लोक नमर पांच और साथ में, गीता ग्यान दाता कहता है, यदि मेरी सर्ण में रहना है, तो युद्ध भी करना पड़ेगा, और बजन भी करेगा, मुझे प्राप्त होगा, नो डाउट, अब अपने प्राप्ती बता रहा है, कि मेरी भी प्र प्रमस्यानती चाहिए, तो उसकी सर्ण में जाया, आठ में जाया के आठ, नो, दस, तीन मंतरों में, कंटीनियूस बताया है, कि सची दानंद घंबर्म की जो साधना करता है, उस तत्व दर्शी संत के बताया नुशार उस मंतर से, तो बग्ती की सक्ती से, यानि उस मंतर के जाप की कमाई से उस परमेश्वर के पास चला जाएगा, अब उन्हातमा उमना बग्ती करनी है, तो या क्यों ना करें, वो डुले कि उड़ों जो असंग जनम हो गया, उमना डोट्यान है, तो इसलिए, गीता ग्यान दाता कहता है, कि तू सर्वा भाव से उस परमेश्वर की सनमजा, और अठार में जाया कि 66 में सलोक में इन अन्वाद करता हूने, यहां भी अनरत करके हैं, वरज कारत, जाना होता है, इन्होंने आना लिखा है, क्योंकि ये स्रीकर्शन जी को सुपरिम पाउर मान कहें, और तब इसका, गीता जी का अन्वाद किया, जबकि स्रीक उसका अरच ये बनता है, कि सर्वे धर्मान परितज माम, मेरे सतर की ब्रहम सतर की जो ओम की पूजा, उस तीन मंतर के जाप मैं, ओम तत सत मैं, वो मुझे छोड़ दे, और यग हवन जो भी हैं, ये ब्रहम सतर के हैं, ये सब दार्मिक पूजाएं मुझ में त्याग का, एक एक मन जिसके बराबर दूसर आना हो, ऐदवित्य प्रभू, सचीदानंद घन ब्रहम, उसकी सर्वे जाएं मेरे सतर का मुझे दे जाएं, हम पहले ओम नाम के कमाईर यग करके हम काम जाते थे, ब्रहम लोक में चले जाते थी, वहां अपनी पूजी खतम करके उस रेस्टोर आप इसको दे देंगे, यह हमें छोड़ देगा फिर, फिर कुट एक देद नहीं बनाओगा, हमें बंद मन नहीं रखेगा, तब यह कहता है, एम तवासरो आप आपे व्यामुक्षा मी मासुच, मेरा करदा तार दे, फिर मत ने क्यों दुखी करूँगा, मैं नहीं रुख करता है कि आप मेरे गुरू हो, मैं आपकी सरन हूँ, मेरी बुझी काम करना बंद करगी, मेरे हितमत जो हो तुम वो बताओ, अब अठार में जाए कि छैशेट में से लोक में यह अग्यानी कहें कि अपर श्रीकरसन अपने ही सरन माने को कहता है, पर तुम दो श्रीकरसन बो में मूरख बना रहे थे, यह नकली गुरू संस्क्रित के पासा, जान के यह द्यात्मी ग्यान नहीं था इनके पास, तो अंदे की बाह गई, अंदे ने मारे कौन बता सी, अब क्या बताते हैं मन तू, चलरे सुक के सागर, जहां सब्द सिंधूरत नागर, कोटी जनमतन भर्मत होगे, कुछ ना हाथ लग्यारे हैं, कुकर सुकर खर भया बोरे कौवा हन से बुगारे हैं, कोटी जनमतन भर्मत होगे, कुछ ना हाथ लग्यारे, कुकर सुकर खर भया बोरे कौवा हन से बुगारे हैं, सुक देवने चोरासी भुगती बन्या पजावै खर वो, तेरी क्या वुनियाद पराणी तु पेंडा पंथ पकड़ वो, कोटी जनमतन भर्मत होगे, कुछ ना हाथ लग्यारे, कुकर सुकर खर भया बोरे कौवा हन से बुगारे, कोटी जनमतु राजा की न्या मिटी नमन की आसा, बिक्षक हो के दरदर घोम लिया, मिलाना निर्गुन रासा, इंदर कुबेर ईस की पदवी बर्मावन धमराया, विश्णो नात के पुरकुं जाके फिर भी वापस आया, असंग जनमतन मरत्या होगे जीवित क्यों नमरेरे, और द्वादस मजद मेल मठबोरे बहुर न देह धरेरे, दो जिक भिष्ट सभीतें देखे राजपाट के रसिया, तीन लोक से तर्पत नाहीं ये मन भोगी खसिया, सत्गुरु मिले तो इच्छा में टैपद मिल पदे समाना, चलहन सा उस लोक पठाऊं, जो आदी अमरे असे थाना। च्यार मुक्ती जहां चम्पी करती माया होरी दासी, दास गरीब अभेपद पर से, वो मिले राम अवी नासी। एक के सब्द में सारा जाड़ा दे दिया, उस परमातमा परीचित पुन्यातमा आदरिया गरीबदा साहिब जी ने। क्या बताते हैं मन तूँ चलरे सुके सागर, जहां सब्द संधूरत नागर। अब सुक सागर क्यों कहा इसको सत लोग को उसको डिफाइन किया है परमातमा की वानी में संखों लहर मेहर की उपजे कहर नहीं जा कोई, दास गरीब अचल अविनासी ही सुक का सागर सोई। उससत लोग में कहते हैं आपके अंदर असंकों लहर मेहर की उपजेंगी कहर नहीं जा कोई, जैसे आप कभी कभी एकांत में बैठे हो दास के साथ तो बहुत बार बनी है ऐसी बाते हैं, ऐसी बहुत बार हिलोर उठती हैं, जब वो एक तरंग आती है मेहर की, उसमें कोई पूरा दिखाई नहीं देता हैं, दुसमन भी जो हमें दुख दे रहा है, उसके परती भी बिलकुल दुर्बाहो नहीं रहती, कोईसस करने से भी दुर्बाहो नहीं आती। उसके अगणों को भी गनते हैं तो भी दुर्बाहो नहीं हैं आती। or वो होती है गुतíanा, और का तो कहर तूट जाता है उसने ऐसा क्यों कि या उसने ऐसा कैसे कर दिया वो गाटा हो गया वहां ऐसे नुकसान हो गया फलाना ऐसे करना है यानि वो कहर की लेर फिर सुरू होगी तो परमात्मा कहते हैं वहां सत लोग के अंदर ये संखों लहर मेहर की हैं और कहर नहीं जा को कोई कश्ट नहीं, न बुड़ापा न अमर्तु, सदायुवा सरीर रहेगा, और वहां दो सरीर बनेगा, शुक्रम अकायं ऐसनाविरं, वह नाडियों के जोड से नहीं बनेगा वहां सरीर हमारा, स्वास से नहीं चलेगा, वह एक ततो से बनता है, जैसे यहां पांच ततो से स अनो गया अन खाया अन से फिर सक्ती बनी सक्ती से फिर स्रीर बना उसका ऐसा प्रारूफ बदलकर ऐसा बना दिया ऐसे वह एक ततव से नूर ततव से हम सभी का स्रीर बनेगा और वो स्रीर ऐसा होगा जैसे 16 सुरिय जितना तेज होगा आपके स्रीर का परतेक आत्मा का लेकिन परमात्मा का भी सरीर है, अपने ही जैसा है, उसका बहुत तेजों में सरीर है, सत लोग के अंदर. उनके एक रॉम कूप में करोड सुरीय, करोड तंदरमा दोनों की मिले जुली रोसी ने भी फिक की है भगवान के एक रॉम कूप के नूर के साम और हम सब आत्माओं का सोले सुरीय जतना सुन्दर यानि तना तेजों में और बहुत ही खुब सुरीय होगा अब क्या बताते हैं कोटी जनमत न भरमत होगे कुछ ना हाथ लगया रहे कुछ ना तमाओं अभी तो आपको ग्यान भी तना गैनता से ग्रहन नहीं किया आपने अंदर समया नहीं आपके अंदर जब ये सचाई अर्द्य मान लेगा ना आपका आत्मा मान लेगी एक सो की सो साची हैं जो परमातमा नहीं बताई अरब इसको सत को सत मानन में देर नहीं लगेगी अपने थोड़े से फारमूले याद रखो सभी वेद कहते हैं परमातमा उपर रहता है मनु सदर से शरीर में है और वहां से वो गती करकाता है और यहां के क्या लिला करता है जब वो बालक रूप धार करके सिसू रूप धार करके पर गट होता है तालाब के उपर जल के उपर कमल के फूल पर विराजमान होता है यानि जल के उपर विराजमान होने से उसको नाराण कहते हैं अब पता लग जाएगा वो है कौन और जो छोटे बालक जब होता है उसको कोई पुन्यात्मा संसकार वस निसंतांस दमपती उठा के ले जाती है पर तेक यूग मैसा होता है और फिर परमात्मा वहां उनके परवर्षकी लीला कुवारी गाय से होती है तो पर्मात्माओं छष्ट फ़र्स पहले बगवान आए थे कवीर दी परमात्मा परमक्सर ब्रहुंद उन्होंने वह लीला की थी दो वेद हो लिख रोखी है वेद तो केवल परमातुमा की पहचान बताते हैं कि वो ऐसा है ऐसा करता है वो लीला किसने की है आज तक श्रीकर संगाई थी आज देख लो वह भी आई पर छूप जनम वहा मां से लेकिन कभीर परमेश्वर का मां से जनम नहीं हुआ ये तकड़म बाजी बढ़ा करते हैं नकली आदमी के एक विद्वा बरामनी थी वो उसने सर्म के मारे गेरगी उसका विद्वा गया बच्चा हो गया उसके विद्वा का मा का बाप का उसका कि ते नाम गाम तबता दो देती हैं तो ये लिल्ला परमेश्वर कबीर जीन की थी और आज तक किसी ने करीव बता दो और किसी का नो परमान उपरता चलकाया और से स्रीर चला गया वापस एक दिखा दो जिनको हम बगवान मानते थे राम स्री किर्शन का दिखा दो तो कहने का भावपन आत्माव हम बगवान को पैचान ने सके क्योंकि जिनको हम गुरू मानने थे वंदे थे ज्यानने तरहीन थे वो किते मुती मुक्ता दरसत ना ही योजग है सब अंदरे दिखत के तो नेर्ण चिसम इनका फिरा मुतिया बंदरे किसी को मुतिया बंदो जाता है उसकी आँखें सवस्त दिखाई देती है और उसने दीखता कतेनी नपट अंदा होता है बलाइंड मैन होता हो तो इसी परकार ये ज्यान ने तरहीन थे और दिखें थे सतुर क्योंकि संस्क्रत जाने थे एक बासा के जान लेने से उसमें लिखे हुए रुड रहसे को नहीं समझा जा सकता अब हम इंदी जानते हैं मानले किसी फोर्नर ना आके इंदी सीख ली और तुलसी दास करित रामान को ले गया वहाँ पर अपने देश में और उसने एक शरपैर का पता नहीं राम कौन था रामन कौन था सीता कौन थी कुम करन कौन था और विबिक्षन कौन था तो उड़ पताने के अठके वट मारेगा एक इदी के जान लेने से उस कथा को वो कैसे सुल जा सकता है जो चौपाईयों में लिखी है ऐसे वेद और गरंथ और पुरान और गीता जी ये परमात्मा की महिमा से प्रिपूरुन है संस्कृत के जान लेने से कोई नहीं समझ सकता जब तक एक मोखिक कथारा मैन वाली की तरह सिर्ष्टी रतना का जिसको ग्ननी होगा और उस सिर्ष्टी रतना खुद रतने वाला ही बता सकता ठीक ठीक अभी तक तक तगडमबाजी बिड़ा रहे थे अब परसंग दो आ रहा है मोई पराते हैं क्या बताते हैं कि कोट जनम तन भर मत होगे कुछ ना हाथ लगा रहे और कुकर सुकर खर वैब औरे कोई आहन से बुगा रहे अब परमात्मा को पहचानना है कि इतना आसान हो गया एक तो ये पहचानना है कि सारे वेद बताओं चारों वेदों को तो हम कती फाइनल मान रहे हैं अब भी कोई उसको नहीं का हिकमा नहीं मानदा वेदों को वो तो फिर वक्तियोग पराणी है नहीं या किसी ने बरमित करा किया उल्लू न मूर रखने जो ये कहते हैं हम वेदों को नहीं मानते हैं हम अपने गुरूं के ग्यान को स्रेश्ट मानते हैं तो सद गरंथों को ने मानना ही उनकी महामूर रखता है और कबीर जी की वानी भी सद गरंथ है वो सब गरंथों का गरंथ है यानि उसमें आल इन वन है नो समझे लो और दूसरा वेद बताते हैं फिर वो लीला किशने की फिर आखों देखा संत बताते है हम सुल्तानी नानक तारे दादू को उपदेस दिया जात जुलाहा बेद न पाया वो का सी महें कबीर हुआ आदनी गृबदा साहिब जी बता रहे हैं उनको भगवान मिले थे जिनको वो आकर मिलते हैं थ्यातमा दर्ड भकतों को उनमें से एक आदनी नानक साहिब जी हैं वो कहते हैं फाई सूरत मलुकी वेस ए ठगवाडा ठगी देश खराब शियाना भोता भार ये धानक रूप रहा करतार प्रमातमा सत लोग से आये थे प्रमातमा वुष्ट में समकालिन थे इनके यहां भी थे उस अतलोक में भी रहते हैं वो हर जगए जहां चाहे परगट हो सकते हैं प्रभू में इतनी सकती है तो नानक साहिब जी को बेई नदी पर मिले थे सनान करने गए जब उससे पहले भी वारता की थी कभी रूप में आके है लेकिन नानक साहिब जी मान्य नहीं थे लेकिन अंदर से टूट गए थे सचाई को सुनके प्रार्थना यही करते थे प्रभू फेर्द मिलो एक बाग है आदनी नानक साहिब जी का जनम पवितर हिंदू दर्म में हुआ था ये कालूरा मेहता खत्री अरोडा के घर इनका जनम था और इनके पिता जी जो पटवारी थे उसमें और ये अच्छी आत्मा थी फिर इन्होंने अपनी बेहन के नगर में जावन की बेहन बैयर रखी थी सुल्तानपुर सहर में अपने बेनोई की सिपारस से वहां के सुल्तानपुर के नवाब के हां नोक्री करते थे मुद्धी खाने में तो सनान करने के लिए बेही नदी पर जाते थे पहले परमातमा कबीर जी उनसे मिले तर्चा की और बताया कि मैं कबीर हूँ और छोटी जाती का दानक हूँ कासी में रहता हूँ और मैं ग्यान की तलास में घूम रहा हूँ तो नानक साहिव जी ने बताया कि श्री कर्शन जी श्री विशनो जी ये सर्वसक्तिमान है ये परम सक्ति है गीता में इसी कावर्नन किया गया है यानि जैसा भी उन्होंने श्री नानक देव जी ने बिर्दलार पांडे से गीता पढ़ा करते थे जैसा भी ऐसी इन गुरूओं ने हमें ग्यान दे रखा था उसी आदार से नानक जी ने बहुत अपना सुनाया कि ऐसे है श्री कर्शन सर्वेस्वर है सर्वसक्तिमान है इन ही की बग्ति से मौक्स होगा तो परमात्मान ने उन से साथ सलोकों के उत्तर पूछे थे नानक साइब जी से एक तो यह पूछाता कि यदी श्री कर्शन दी सरवसक्तिमान है चौथे दाय के पांच में और नौम में सलोक में दूसरे दाय के बार में स्लोक में तस में धाय के दूसरे स्लोक में कहता मेरी तो जनमर क्यों होते अठार में धाय के बैसेट में स्लोक में ये किस को किस की सरन में जाने को कह रहे हैं पूछना आपके बिदलाल पंडे से साथ में धाय के अठार में स्लोक में अपनी गती को अनुतम कह रहे हैं उत्तम पुरसेतु अन्य वो कौन है तो थे जाय के 34 में स्लोक में कहा कि तत्व ग्यान तो कोई और है ये गीता वाला ग्यान तत्व ग्यान ने उसको संथ बतावेंगे इन बातों को कहकर के नानक साहिब जी नराज होगे ये सुनकर लेकिन रातरी के समय करवट बदलते रहें कि सच मुछ बात तो सारी साची है नानक साहिब भी पढ़े हुए थे हिंदी भी पढ़े थे फार्सी भी पढ़े थे उन्होंने गीता जी को देखा एकाद ब्रामन से बात करी किसी के पास उतरनी था तो उपर से तो वो कबीर जी को धमका कर आगे थे कि तू गल्ट बोलता है तो मुसल्मान दिखाई देता है तो परमातमा चले गए थे उस टेम कुछ दिनों के बाद उसको ऐसी कसक लगी नानक जी को अंदर से रोने लगे तर्फते थे एक बार फिर मिले माराज फिर बात करेंगे वो फिर दुवारा फिर मिल गी 15 बीश दिन के बाद उसमें केवल नानक जी को दिखा ये रहे थे इनने को नहीं कुछ दिर बात हूई थी फिर नानक जी क्योंकि उमन नहीं टेकता जल्दी सी उन्होंने कहा था कि मैं इस दरिया में चलाग लगाँगा मुझे ढूंड देना नानक साहिब जीन दरिया में चलाग लगा दी परमातमान उनको गुप्त किया वहां से और पीछे जाकर तीन किलो मिटर पीछे को जहां से पप सट्रीम में लेगे जिदर से पानी बेता रहा था और वहां उनका सरीर एकान सथान पर रख दिया आत्मा को लेकर सचकंड गए सचकंड में देखा कबीर परमेश्वर दो जिन्दा मातमा के रूप में वहां उनको मिले थे उसी रूप में उपर सतलोक में पहुंचे और परमातमा सत्पुरुष बैठे थे तकत के उपर आलोवर कंट्रोलर की चेर पर उस सिंगासन पर तो नानक साहिब ने जोचा कि परमा मातमा यू है सत्पुरुष सत्पुरुष ये है सामने बैठे सिंगासन पर और कबीर जी एक सिंपल बेस में जिन्दा मातमा के रूप में सादू के रूप में और यह यहां का नोकर होगा कोई कबीर तो नानक जी ने सोचा अब उस समय तक परमातमा ने ये डिस्क्लोज ने कि जब पहले रूप में मिले थे जब तो कबीर रूप में मिले थे दुबारा जब आएक जिन्दा मातमा का रूप में बना करा गए शरीर दूसरा था चेहरा ने मिल रहा था बनारस वाले से फिर उनको लेकर गए उपर उपर जाकर क्या देखा कबीर जी जो जिन्दा मातमा के रूप में गए थे और दूसरा उनी का रूप बैठा था ते जो मैं करोड सुरिय मिला दे करोड चंदर मा ऐसा एक रोम कूप की सोबा उसके उपर चवर करने लगे कबीर साहिब नानक जी नो पका हो गया कि सत पुरुक अकालब पुरुक तो यू है ये बैठा तक पजेडा ये नीचे से बाबा जी आया मातमा ये इनका नौकर है इतने में क्या हुआ वो तेजो में स्रीर वहां से उठा अपने सिंगासन से और कबीर जी जिन्दा मातमाले रूप में गए थे वो विराजमान हो गए उस समें उस परमातमा का वो रूप जो बना जब सिंगासन पर विराजमान होए जो अकाल मुर्थ तेजो में स्रीर वाला था वो चवर करन लगया उस कबीर परमेश्व जिन्दा वाले बाबा वाले मातमा वाले सुरूप के उपर चावर करें नोकर कीतर है उस समय परमात्मा का जो सुरूप बन गया वो कबीर जी वाला बन गया जो दानक रूप में जो लाहे रूप में बनारस में थे और जो पहले नानक जी को मिले थे और वो तेजों में शरीर जो था कबीर जी के जिंदा मात्मा वाले स्रीर में समा गया अलग कोई निरा, only one, only one God है, एक परमात्मा कबीर जी विद मान थे, बनारस वाले धानक, आल ओर कंट्रोलर के टकत पर सिंगासन पर, अब नानक साहब से कहा कि जाईब, तीसरा दिन हो गया, इस तरह परमात्मा ने सौरे बर्मा दिखाए, बर्मा विशुन महिस दिखाए, उनकी रचना बताई, कैसे इनका जनम हुआ, अब परमेश्वन ने कहा कि अब जाओ प्यारी आत्मा, अब उन बोड़ी आत्माओं को समझाओ, जो काल के जाल में फसी पड़ी है, अब वहां जागर के प्रते का आत्मा य लेकिन ऐसे नहीं मर रख सकता, आपको यह बगती करनी पड़ेगी सति नाम की, और सति नाम बेना मुक्स नहीं हो सकता, यह दो अक्र का नाम है, यानि पूरा ग्यान उनके इंदर फीड कर दिया, अब उदर से नानक जी को मर्त जान करके डूब गा दरिया में, उसकी खोज सुरू होगी, नवाब ने भी खोज सुरू कर दी, गोता खोर लगा दिया, जाल डाल रहे हैं इदर जिदर डाउन सट्रीम में, और नानक जीम का सरीर रखा तीन चैर किलोमेटर, अब सट्रीम में जंगल में, तीसरे दिन वो आत्मा बापस बेज दी भगवान ने उस सरीर में नानक जी वहां से उठकर सुबह सुबह फिर उसी दरिया परा कर खड़े होगे, जहां लोग सनान करने जाते थे, और वो भी जाया करते थे, कहां तो हाहा कार मची हुई थी, और मर गया डूब गया, मर गया, अदर क्या देख्या, ओ तो सामने खड़ा है, सारा सहर चाग दी और कहा कि अब सत्ते सरकार की नाउकरी करेंगे तो फिर वो इस खोज में परमातमा ने कहा था कै मैं बनार्सुना काश्ची में और वहां आजाना सत नाम दोंगा और शत नाम बना मोक्सिग्थ नहीं और वो कालका लोक है तो सत नाम प्राप्टी के Лिये और नानक जी ने वाहे गरू वाहे गरू कहा था कि वाहे गरू जब अकेले रहे रहे ना तकत पहे कबीर जी सत लोग में और दूसरा रहा नहीं भगवान जब ने कहा था वाहे गरू वाहे गरू सही रास्ता दिखा दिया और स्वेम भगवान वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू नीचे आगा उसके वनमरट लगी कि वोहे गुरू मिला जो सतनाम दे और ये साथ सलोक जो परमात्मान परसंद किये थी नानक जिन ये साथ सलोक उसने नोट कर लिए जो भी कोई ब्राहमन विद्वान मंदलेस वर उनको मिला उनसे साथ स्लोक करते थे बताईए अठार मेदाय के बैसेट में स्लोक में योगीता ग्यान दाता किसकी स्रुण में जाने को कहता है फिर वो करते हैं फरड़ फरड़े अपनी सुर्ण में कहता है अपने बारे में कहता है फिर वहां से चल पड़ते थे वो पहचान करते जा रहे थे कि कुन से हैं वो बगवान अयूग्यान जब सुर्म बोलागा वो सही गुरूप वह पावेंगे असली तै उनकी खोज करनी थ किया था कि मैंने रामान जी को गुरू बना रहा है वो मेरे गुरू जी है पहली मीटिंग में बताया था तो रामान जी सुपरसिद्ध थे रामान जी के आशर में पहुंचे वहां उनके परसंद किया कि ऐसे ऐसे गीता में लिखा है क्या आप जानते हो रामान जी महत्मा वो सची बोला करते हैं, कहने लगे बाई, आजा बैठ जा सर्दार जी, आजा बच्चा मैं जानता नहीं था, लेकिन अब जान गया हूं, मैं नहीं जानता था, मैं विद्वान पाक रहा था, लेकिन मुझे कख का पता नहीं था, वैसे तो वो मेरे को उन्होंने वचन दे दि वो मेरे सेस नहीं है, मेरे गुरू है, लेकिन मर्याद दावत ओनोने कहा, कि मुझे आप अपना सेस ही मानोगे, वो मेरे सेस involve, मेरे गुरू कहो, और भाई, उस कबीर जी ने मुझे युग्यान बताया है, तो नानानक जी ने कहा, कहा मिलेंगे वो, कि अभी आएंगे, सिय है वो कि अपनी जोफडी महोंगे एक सेवक बेज दिया कि जाओ जोफडी पछो डिकाओ अब जाकर देख्या उस परमात्मा को खड़ी में कपड़े बुने दानक का काम करें थे उन धानी जान थे पता था आवहे कात्मा प्यारी जब देख्या वहाँ पर सतलो कला नजारा सा कर देखाई दिया कहते जांखी वे कबीर की नान की तीवा और वह शिक्खां के गलपडी कौन छुटा वेता अब जैसे कबीर जी का वहां देखा सतलोक में और फिर वहां बढ़े दिखे वह ए गुरू और कहते हैं वह एक्दम इतनी उमंग में भरका वाज लगाने लगे पाई सूरतमलो कीवे से, ए ठगवाडा ठगई दे से, खरासियाना बहुता वार देखो, ये धान ग्रूप रहा करता रहा है। कि ये ठग है, भामे मुर्ख बना रहा है, बका रहा है, जैसे प्यार में कहा है, ठग है, अख्या में पानी पर रहा है। सारे दुलाए कठे होगे वहां के, कहते हैं यो भगवान है, परमातमाई है, पूरून ब्रह्म है, आप कहते हैं, घर का जोगी, जो गड़ाबार का जोगी से दे, दुलाए वहां के, उसको एक आम सिंपल में मानते थे, वो क्या कहते हैं, ये देखो पंजाबी, पंजाब ता तोड़े दिन गुप्त रखना, जय करना, तेरा भी जल तो उड़े देंगे ये, अपनी बगती करो, और परसार करो इसक्राइब का, और ज्यादा डिकलिर ना करना अभी इसको, गुप्त रखना अमने कुछ दिन. तो कहने का भाव ये है कि जिन ने महापुरसोने भगवान मिला और जिन को हम मानते हैं वो परमात्मा से मिले और उन्होंने बताया है कि धानक रूप रहा करदार हक्का कबीर करीम तू बे ऐ परवर्दीगार गुरू गरन्थ साइब के साथ सो एक्कीस प्रिश्ट पर लिखा है कि एक अर्द गुपतम पेस्ट तोदर कून करतार हक्का कबीर करीम तू बे ऐ परवर्दीगार हक्का कबीर माने सत कबीर है और यह 24 प्रिश्ट पे लिखा है भाई सुरत मुलक की वेस ए ठगवाडा ठगई देश और खरा सियाना बहता भारिया दहानक रूप रहा करतार है अपने अत्माओं हमने वगवान को पैचानना में गणी दिर ना लगए हम अज्ञान में कितने आंट राखेन होने लेकिन प्रमात्मा का यह तत्व ग्यान ऐसा है और ग्यान सब ग्यानडी कबीर ग्यान सो ग्याने जैसे गोला तोब का अब करता चले मैदाने तारा मंडल बैठे कर ये चांद बड़ाई खावे उदे भया जब सूरज का ऐस्यों तारियों छप जावे ये नकली संत और ये छोटे बोटे ग्यानडी कहते हैं जैसे चंदर मारातरी के समेतारों में बहुत अच्छा तेजों में और परसित यानि बड़ा चमकता है मुख्या पाक रहा होता है सुरिया उदे ओने के बाद कहते हैं चंद भी ना दिखतार सितारे विरुविद मान होते हैं उनका कोई सतो नहीं रहता ऐसे ही कबीर परमेश्वर की महिमा से हम परीचित हो जाएंगे फिर अन्य भगवान इन चांद और सितारों की तरह ऐसे निस्करिये हो जाएंगे इनकास्ती तो नहीं दिखाई देगा मैरे को तो क्या बताते हैं अन्धे की बांगे अन्धे ने मारे कोन बता सी और आदनी गरीबदा साहिब जी कहते हैं मोती मुक्ता दरसतनाई ये जगे सब अन्धरे मोती मुक्ता मुक्ता माने मुक्त होन के ये मोती हीरे लाल असली भगती रुपी मोतीयों का इनको ग्यान नहीं ल कंगाल हो गए, मुटी मुक्ता दर्सत नहीं ये जग है सब अंदरे, और दिखत के तो ने अंड चसम इनका फिरा मुटी अबंदरे, सारे पुराणों में लिखा है, वेदों में लिखा है, और ये विद्वान का हम इनका भी नहीं पता इसके बारे में, तो इनके अग्यान र और फिर हम बगवान को स्विम देखेंगे और पहचानेंगे, पुनात्मा परमात्मा पाना सबत आसान, एक रोटी बनाने के लिए कितना प्रेतन करती है एक बहन, कितना सामान सांग जोड़ना पड़ता है, कितना पल्टा चम्टा, फिर लकडी, तौवा चुला, फिर गिल परमात्मा पाना सबते हैं, कितना सबती है और कितना कीमती है, सत लोग जाने के लिए हमने गणी बगती चाहिएगी और बोखिक जाप और यह अन्य जापों से लाब नहीं होगा यह जो मंतर है सत नाम का दो अक्षर का इसके जाप करने से हम बगती धन से गरक हो जावांगे हम फुली चारज हो जावांगे जब हम यहां से चलेंगे इतने हम वहां से चारज होकर आए थे उतना ही चारज होकर वापस जाएंगे वहापर इस मंतर से होंगे इतने धनी होंगे और जो यह पर्थम मंतर है तीन मंतर में और ये ये गहन हम करते हैं इनमे हम जब तक यहां रहेंगे यहां सुख मिलेगा हमारे को और काल का जितना भी रिन है वो इसको दे देंगे तू पकड़े अपना हमने जाने दे हम ने लेंगे तरह परती फल और ये दो मंतर दो सेस बचेंगे उसमें से जो तत मंतर का आपको दिया जाता है जाप उसको हम अक्सर पुरुस के साथ संग बर्मांडों को पार करने का टेक्स है उसका वो दे देंगे सिम्वाल तू अपना ये दो सत है ये सार नाम है इसकी भक्ती से हम सत लोक में पहुंच जाँगे सताई सतान मिलेगा अब क्या बताते हैं कोट जनम तना बर्मत होगे कुछ नी हाथ लगेरे कुकर सुकर खरवय बोरे कुवा हनस बगारे कोटी जनम तूराजा की नामिटी नामन की आसा विक्षको के दरदर गुम्या मिला ना निर्गुन रासा आदनी गृबदा साहिब जी की परमेस्वर कभीर साहिब जी ने जिव दिश्टी खोल रखी थी उन्होंने आज से अर्बों खर्बों पहले की सारी घटनाया जिटी चितरित कर रखी है और उनको वो घटनाया चल चितर की तरह दिखाई देती थी गृबदा साहिब जी बता है कि ये नानक साहिब जी जो थे ये सत्युग में राजा अम्रीस थे यही आत्मा और इतने पुन्यात्मा थे इतने दर्मात्मा थे और इतनी सत्वक्ति करते थे विश्णू जी को इस्वान कर जरुआसा जैसे सिद्पुरुस नभी इनके दर्वार में फिट्टे मुह होना पड़ा था उसके बाद वही आत्मा फिर स्तरिता युग में राजा जनक रूप में जनम हुआ राजा थी वो और नौकर सेक्ड़ों लाखों की संख्याम सेनी के उसके नौकर थे और वही आत्मा फिर पुनो को सुरग में नास करके बहुत यग क्या करते थे राजा जनक उनको डुस्ट करके कलियों के अंदर कालूराम मेता के घर पे एक सिंपल मेन के घर जनम हुआ क्योंकि उस सब पुन खत्म हुए और फिर नोकरी कर रहे एक राजनवाब के घर पे आप ही और पहले उनके लाखो नोकर होते थे तो काल का ये जाल ऐसा है जब नानक साहिब जी को अपने पिछले जनम दिखाए पर मातमा ने के आप राजा थे राजा जनक भी आप थे और अब आप क्या हो पिटा बर गया उस पुन नातमा का बगवान देखकर इनको कहते हैं जो दरड़ भकत होते हैं उनको भगवान मिलते हैं उस दिनके वाद फैसला कर लिया पूरा हिंदू समाज नानक साहिब जी के पिता भी विरोजदी हो गए थे क्यों के पैदा हो गया मारे देवतावन बुरा बतावे और सब ब्रामन विरोजदी हो गए थे के ये पागल हो गया इसका पता नहीं क्या हो गया ये सब उल्ट सुल्ट बोल रहा है तो इस परकार पूर नातमा अब क्या बताते हैं कोट जनमत ना भरमत होगे और ये परमातमा ना मिलते वा पैरी आतमा अगले जनमत चुराशी लाखी उन्यों मजाती है कोट जनमत ना भरमत होगे कुछ ना हाथ लगयरे कुकर सुकर खर वैबोरे कौवा हन्स बगारे कोट जनमत उराज़ा के उन्या अर्मिटी नमन किया सा विक्षे को के दर दर गुम्या मिला ना निर गुन्रासा आप ऐसे सादक भी रह चुके हो घर टागी गे नगर से एक सुकी प्रोटिया मांग ले गे दो रोटी खाई चार खाई बाकी कपड़े में बांद कर वर्क्स के बांदी सूख की एक दिन भूखा रहे अगले दिन उनी को भिगो कर खा लिया यानि तीन दिन का काम चला लिया एक दिन की विक्स आते हैं और खुब घोर तपस्याएं की सादनाएं की अन्य नामों की अन्य सादनाएं की उन से क्या हुआ तपसे राज राजम दमानम और जनम तीसरे सुकर सवानम कहते हैं इंदर कुबेर ईस की पजवी इंदर की पजवी प्राप्च कर ली है सिसाधनाय करके तुने और इंदर का कितना समय होता है बहतर चतुर योगी बहतर चतुर योग तक वो सासन करता है उपर बहतर चतुर योग तक और उसके बाद उसके दोरान इंदर को एक हिदायत होती है इंस्ट्रेक्शन होती है एक कंडिशन होती है कि तेरे सासन का आलम है और यदि कोई इंदर की पद्वी प्राफ्ट करने योग तपस्या धरम और यग कर लेगा तो तुझे बीच में ही तेरा सासन छिन लिया जाएगा और उसको इस पद्वी रवराज मान किया जाएगा इंदर को ये चिंता रहती है और उसके लिए फिर वो सत्रक रहता है उसने अपने एजेंट छोड़ रखे होते है कि कोई मेरे सासन काल में और मेरी गद्वी प्राप्त करने योग कोई ऐसा धरम पुन तप ना कर ले यग ना कर ले एक मारकंडेरिसी थे बंगाल की खाड़ी में तपस्या कर रहे थे इंदर को पता लाग गया उसने एक अपसरावे जी अर्वसी अपने इंदर के लोगते हैं और बहुत सुन्दर खूबसूरत सारे उसको शिद्वी दे दी उस मारकंडेरिसी के आसपास आठ साथ किलोमेटर मांग है एक बसंत जैसा माहुल त्यार कर दिया ना गर्मी ना सर्दी महक छोड़ दी अपन करने लगी करती रिषी डांस और मारकंडेरिसी में कोई गतिविदी नहीं हुई जैसा वो चाती थी आखिर में वो नी वस्तर होगी कमर का नाडा तोड़ दिया जब कती नंगी होगी संत ने रिषी ने कहा है बेटी है माई यह क्या कर रही है तू यह किसलिए आई तू तो सरमिंदा होकर के वस्तर पहन कर कहन लगी है मारकंडेरिसी मेरे को देखकर इस बंखंड मजीतने भी तपस भी थे सब डामा डॉल होगे इनका तदीर धरम नश्ट हो लिया और तूम पता नहीं कहा तूमारी समाधी थी तूम जानो उसने कहा मारकंडेरिने के मेरी जहां समा समाधी थी नोकरानी थी वो कितनी खुब सूरत होगी जहां मैं देख रहा था डांस तेरे ट कोई सुतरी हो ना उसना बेज कोई तेरे से सुणदर हो तो उसने कहा कि मैं इन्दर लोक मैं सबसे सुणदर मैं ही हूं मैं इंदर की पट्रानी हूँ और आप एक बार इंदर लोक में चलो ने तो मेरी मजाग करेंगे मुझे दुहागन कर देगा इंदर नो कहेगा तुम आर के आगी मुझे सजा मिलेगी अपना अत्मों जैसे हम हठ योग का दुधान करते हैं न अग्यानता है डाई गंटे सुबर डाई गंटे से आम ये तो बात तो कुछ को ना ये तो उबकवाद सेनरी हजारों वरस सेकड़ों वरस सारा सारा दिन साधना करते थे meditation लगाते थे meditation के वैसे होता है जैसे आप फिल्म देखने जाते हो तीन गंटे जाते थे अब तो नहीं जाओगे ना जाते हो तीन गंटे इसे अलागे ज़न तीन मेंट में गए क्योंकि वो पकवाद दिखें थी सारी अनोखी सी ऐसे ये समाधिस्त जो होते हैं अंदर स्रीर के अंदर चैनल लगे हमारे स्रीर में जैसे टीवी में चैनल होते हैं और पिछले संसकार से ये इनसान कोई साध नाकाट प्रेतन करता है तो उसका कोई समाधिस्त होने का हठियों करता है तो कोई चैनल ओन हो जाता है यानि हम अंदर कमल हैं वो कोई सा कमल खुल जाता है उसकी पिछले संसकार से और फिर उसमों प्रवेश कर जाता है वहाँ सब ये डाउन्स नौचड़ों गौण ये सब हो रहे हैं सुपर के लोकों में महाँ तो आपने कमाई खराब करने जाती है सब पुन्यात्माएं तो ये मन आप कहीं बैठ कर देखना दस मेंट भी बगती ना करना दे जब बहुत सोचा चल वहाँ चलते हैं नो कुरते हैं कई बस की इंतजार करती है ना और बस टेंड बाब बैठ जाएं, दस बठाओगा देखियो कि इती है अली, और फिर बैठ जाएं फिर थोड़ी दिर में उठका देखागा कोई आज दिखा किता है, और ये बैठे रहते हैं जारों वरस ये नो बैठा करते हैं, कि यहां से इस तो वहां होटल है, होटला में जीवातमा वहां पहुंची मारकंडेर इसी की, और तभी तो ये बैठेरा अगर देखे नहीं समय तक ना कोण बैठेरा, और बैठ्षन से इनका तफ़ बन जाता, तब से अगले जनम में राजा, और कुछ दिन सुरग में, और फिर चुड़ चीने के में 14 इंदर वरूंगी, ये बहुत मारा किलकीव है, ये पहला करके साथ ना गलत है, अरीव है, अब ये सही कहा है, ये बिरानवाटी तर नहीं हो है, जो मारा जी बता रहे हैं, प्रिया अच्छ जब है, जो सारा काम बिगड़ ले है, लेकिन फिर बात क्या बने, फिर कोई यूज नी इसका, तो कहने का बाव ये है, कि वो कहने लगी, देखो पुना आत्मा कितना गहरा ग्यान दिया परमेश्वर ने, वो जो सची रूप में, इंदर की पट्रानी रूप में जो आत्मा है, उसने कभी जन जन मांतर में कितने पोन करे, वो 14 इंदर मर जा उनने तो वह सुख वो गनते मतलब है, अपना आनद लेना है, वह इज़त बेजती कुछ नहीं है उपर ये लोकों में, वो तो पट्रानी बनी रहेगी, इंदर मर गया, बैतर चौकडी योग पूरन होते, इंदर मर जाएगा, और वो क्या बताती है, कि जितने इंदर में वो गूंगी, यानि वो तो अकेली रहेगी, पतनी उनकी, और चौदे इंदर एक बिरमा की एक दिन में, एक हजार आठ सतर योग हैं, और इंदर का सासनकाल बहतर सतर योग का होता है, तो चौदे इंदर इसमें अपना सासनकाल पुरा कर गयते हैं, एक हजार आठ सतर से लेकिन लंप संप इसको एक हजार चतर युग मानते हैं तो क्या कहती है कि उसने इतनी अच्छी तपस्या साधना बगती धन धर्म करका था कि एक हजार आठ चतर युग तक वो अकेली आनद बोगती है ऐजे पट्राणी यानि सोड़क लोक में और चौदे इंदर अपना स सासनकाल बहतर चतर युगी पूरा करका मरते रहेंगे तो वो गदे बन जाते हैं सटार्टी गदे की उनी से होता है इंदर का जीवन तुरा सी लाख हुए नियों में अब क्या बता है कि तू इंदर मरेगा जब क्या करेगी रिशी मारकंडे न पूछा इंदराणी न उतर से राजा भी गदे बने और राणी भी गदी बने फिर मुझे वां क्यों ले जावे थी नहीं बोली अपनी इज़त राखन खाते हैं ना तू अन्यों कंगे कि तूहार का आगी है मारकंडे रेसी हांसे पिर नहीं बोले रहे तू आज भी गदी चोदा खसम करेगी और मरे इतने में इंदर आ गया, इंदर आ गया कहा ये बंद निवाज, इंदर की गद्धी प्राप्त करो तुम जीते हमारे, मारकंडेरी सी कहने लगा, रे इंदर क्या बोल रहा है, इंदर की गद्धी तो मेरे लिए काग की बीठ है, और बेटा आजा मैं तुझे ब्रम लोक का रस्ता बताए, जो हुआ बोड़ा सुख है, ब्रम लोक में इतना आनन्द है, ये तो कुछ भी नहीं है, अब उसने ब्रम लोक के आनन्द का बेरा था, इस तक इनको ग्यान नहीं था रही हैं, को ओम का नाम जब ब्रम लोक में, वह अठाट होकर फिर मारकंडे भी पसूबने, वह उसका याद नहीं थी, जिसने जो साधना वह अपनी को स्पूरियर मानता है, लेकिन ब्रम साधना इन से अच्छी है, इन अन्यक ड्ले डॉनते हैं, लेकिन वह भी मोक्सदायक नहीं है, लेकिन मारकंडे को वह अपनी फिर देखूंगा, इब तब मोज मारन देऊ, अग्जा मरले को हम पड़के, अब गजा अपने पाथ से के देखाएगा, फिर तो कुमार देखाएगा, अब जैसे आप जिस ग्यान से प्रिचित होते हो, अपने मित्तर से, भाई से, या किसी और रिष्टेदार से बताते हो दास के साथ भी ऐसे बनता था, तो सारी बात सुन सुना के उन्हों किया करता है, अब उनको बताते हैं, वे पसू बनेंगे, गदे बन जावांगे, कुटे बन जाएंगे, फिर तो बिल्यान माटी होगी, नो मिला देखी जागी, बता गदे बने पासे के देखी जाएगे, तो कुमार देखेगा फिर ता है, डाइमन का बोरा गट्या मारेगा लठे, अब देखना तो इव है बोरा ही छोड़ बक्तिकर परमातमा का नाम ले सारा इतियास खोल का दर्दिया परमातमा ने इस दास के मादम से खुलवा दिया सारा गया, तो इसी तरह देशे कोई गु इसी के अंदर काल ने फ्यट कर रहा है, या कोई और बक्तिकर बढ़ रहा है, तो वो ना छूटती और वो छोड़ने पार पड़ेगी, वो तो कल मरती हो गया तो छूट गी, जिसको तू अपनी मान रहा है, तो इन फारमुलों से हम इस मारग पर दर्द होकर चल सकते हैं, आसंग जनम तरह मरत्या होगे, जीवित क्यो ना मरे रहे, ये द्वादस मत महल मठ बोरे, बहुर ना देद रहे, जीवित मरना किसे कहते हैं, एक तो ये है कि इच्छाओं का नास करे, बड़ी कोठी बनाना, बड़ी कार लेना, फिर उदर की बक्तिकर ब्या साधियों में आनश करना, गुटी लगाना, फिर दहिज देड़ना और देड़ना, लोग दिखावा करना, कद ये बक्वाद छोड़ी पड़ेंगी, संसार के चोचलों को देखकर हम नहीं चल सकते, उन से मन हटाना पड़ेगा, और दूसरा जीवित मरना ये है, जैसे आप जी यहां आत और वापस आना था उसने, रात ये मैं मरत्यू होगी, अक्षिडेंट होका उसकी, अब कितना कंपलसरी, कितना जरूरी कारिये था, जिसके लिए वो रात ही वापस आना चाहता था, अब आप भी गया और वो काम भी रह गया, तो इन्यों इस मन पापी न समझाए दे, जब पड़ा आँख में इसके सत्संगी तरफ, आप देखना इसकात कहते हैं, बढ़ा पुन मिलेगा आपको, और फिर तीन दिन के बाद, चार दिन के बाद, आप वापस ले जाओगे, और आप वापस जाकर के, जो थोड़ा वह काम उलट पुल्ट हो भी गया, वशे तो होता नहीं बगवान के लिए जो सचे दिलता चलते ठीक, उड़ा खड़ा पाओगा बगवान आपको, ये सत कर्मान लेना, लेकिन हम इतना विश्वास नहीं कर पाते इसी गर्शी, तो इन परमात्मा के विधान के नुसार चल कर देखें, तो इन्यों सोच ले, चार दिन में ज राम भी रहे गया, कहते हैं, राम नाम कड़ुआ लाग गया, और मिठे लाग गया दाम, दूज दाम है दोनों गए, माया मिली ना राम, एक अमारे गुरु देव जी के सिस्थ ते, तलवंडी भाही कस्भा है, फिरोजपर जिले में, और गुरु जी के सत लोग जाने के उ कोई रिष्टेदार आया था को बुढिया के सोख व्यक्त करने, शुक्र को आया था, सिनिवार को उसने जाना चाहा, उन्होंने कहा कि अमारे याप सत्षंग सुनना, सत्षंग हुएगा कल रशर वी बार को, 9-11 सत्षंग है, सत्षंग सुनना, जो बहला मने बहुत सुन र मुझे बहुत जरूरी कारिया है, वहाँ एक कंट्रेक्ट होना है, मेरा अग्रिमेंट होना है, और उसमें मुझे पांच लाग का बेनिफित होगा, तुम क्या जानो मेरे विवसाय के बारे में, और सन 1907 में की बात है, ये, 1907 में मैं पांच लाग, आज के पचास लाग है नो समझे लो, वो नहीं माना, वो चला गया, सनिवार को स्याम न चला वहाँ से, चंडीगड के लिए, अंबाला के पास आकर के एक बजरी का बरहा हुआ ट्रक खड़ा था, उसके दोनों पिछले चारों पर ये निकाल रहा है, पिछले पिछले, और जैक लगा रहा था, ड गुसी, और जैक ट्या, सारा ट्रक उपर पढ़ गया, बद्रीगा परा हुआ, कचूप मर निकल गया, चारों मर गये, अब चायट लिए उन पांच लाक रपिया ने, परमात्मा कहते हैं, राम नाम कड़ुआ लागे मिठे लागे दाम, अर्दूईदा में दोनों गये माय मिली नाराम, तो इस तरह इस मनपापी को अपने मालक के इन फारमुलना से अठा कर और इसमें जोडे रखे वगवान के पाड़े पर हैं, फिर क्या बताते हैं, दोज्जिक भिस्ट सभी तें, देखे, राज पाठ के रसिया, और तीन लोग से तर्पत नाही, यो मन भोगी ख़शिया, कोई सरपंच बन जाता है, नो नीत रहेvertा हैं, चेमन बनो, चेमन बन जाए नहीं सोचा, मैं अमेले बन ओ, ₧ मनत्री का दाव लगए, मंत्री बन अहीं सोचा, मुख्य मंत्री बनो जो पेटा बर ये, उतने मर्ति होजा, वाई जर्दर फ career. है अब जैसे अरुनाचल का एक मुख्य मंत्री आंदर पर देश का मुख्य मंत्री और पॉलेंड देश का पूरा केबिनेट पूरा मंत्री मंदल इंक्लोडिंग प्राइमिनिस्टर एक जहाज मक्रेस होका मर गे यह हलीकप्टर मजा रहे थे जल्दी के मारे यह दोनों मुख आत्मा बताते हैं कि इन बातान याद करो तुम कि दोजिक भिस सभी तेंदेखे राज पाठ के रसिया और तीन लोग से तर्पतनाईयो मनवोगी खसिया इसना तीन लोग भी देजे ना तो भी संतुष्टी नी इसकी नो सोचा और की ते पावजब बात बढ़े किते सत्ग आदनी अगरिबदास साहिब जी कहते हैं कि सत्गुरू मिलै तो इच्छा मेटै इस तत्व ग्यान से आपके सभी इच्छाओं का नास कर देगा यहां की कोई भी वस्तोतों में सुआवे नहींगी जो बगती बात दखो सत्गुरू मिलै तो इच्छा मेटै पद मिल पदे समाना पद मने वे ओफ वर्सिप पद पदती बगवान के पाने की विधी और पद यानि सही सास्तर उनकुल सत्व साधना मिलने से पद पदती मिलगी पद मिल पदे समाना गिता जिदाय नमर पंदरा के सलोक नमर चार में कहा कि तत्व दर्सी संत की प्राप्ती के पस्चात परमेशवर के उस परमपद की खोज करनी चाहिए जाने के बाद साधक फिर लोट कर कभी वापस संसार मनी आता यहां पता रहे है अदनी अगरीब दास साहिब जी के सत्गुर मिले तो इच्छा मिट पद मिल पदे समाना उस सही साधना के मिलने से वो पद मिलेगा अमर पद जहाने के बाद फिर लोट करनी आते और चलहन सा उस स्लोक पठाओं जो आदी अमर अस्थाना अठार मैदाय के गीता जी के बैसेट में स्लोक में का है अरजुन तु सर्वभाव से उस परमेश्वर की सन में जा उसकी किरपा से तु परम स्यानती को और सनातन परम धाम को परापत होगा आदी अमर आदी माने सासवत सनातन कदे का चलहन सा उस लोक पठाओं जो आदी अमर अस्थाना और वहां क्या सुख है तुम यहां की जो सुख चोथी मुक्ती भी प्रापत कर लेते हो चारों मुक्ती भी प्रापत कर ले हो तो भी एक दिन समापत होंगी तुमारी तुम उ और माया हो रही दासी दासे गरीब अबैपद परसे वो में लेराम अवी नासी अब जहां से हम शुरू है थे कि जग सारा रोग यारे जिन सत्य गुरू बैद ना जान्यां सग सारा रोग यारे जनम मरन का रोग लगया है त्रिशना बडरी खासी आवा गवन किया डोर गड़े में पड़ी काल की फासी जग सारा रोग यारे जिन सत्य गुरू बैद ना जान्यां जग सारा रोग यारे फिर क्या बताते हैं सार सबद सर जीवन बुटी गैस गैस अंग लगावे कहे कबिर तुम सत कर मानो ये जनम मरन मिठ जावे सार सबद सर जीवन बुटी गैस गैस अंग लगावे कहे कबिर तुम सत कर मानो ये जनम मरन मिठ जावे अब ये है वो पद ये तीनो मंतर का जो जाप आपको मिलेगा और पर्थम ये सात मंतर दिये जाते हैं फिर सत नाम दो मंतर का दिया जाता है इससे क्या बताते हैं चैर मुक्ति जहां चंपी करती माया हुरी दासी दासे गरीब अब एह पद पर से वो मिले राम अवी नासी वो प्रम अक्सर ब्रहम जैसे अक्सर पुरुस किया यूग कितनी है सत्र हजार बार तर्लो की सिव मर जैंगे जोएक यूग होगा पर ब्रहम का अक्सर पुरुस का और फिर एक हजार उसे बने हुए यूग का दिन इतनी ही रातीरि तीस दिन रात का महिना और बारा महिने का एक वर्स और सो वरस की अक्सर पर उसकी आयू और फिर भी मर्टू एती उमर बुलंद मरेगा अंतरे क्योंकि सत्गूरू लगे ना कान ना भैंटे वो संतरे तो थे जाए कि चौतिस में स्लोक में जिनतत्वदर्शी संतों के बारे में कहा है कि तुम इतनी लंबी उमर पाकर भी अंत में मर्टू को प्राप्त होते हो उसका कारण क्या है क्योंकि सत्गूरू में ले ना भैंटे संतरे ऐसे संत भकत नहीं मिले जो जो बताओं है कि आज के दिन पर वाला के अंदर है जो कुछ है और वो सत्गूरू की सर्ण नहीं लेने से कहते हैं फिर एती उमर बुलंद इतनी लंबी आयू होगी तो भी मर्टू होगी ब्रानमाटी जारी रहेगी तो क्या बताते हैं सर्ण जा है तो सरदर पाओं और बहुर नहीं रहे सादाओं बोलो सत्गूरू दे झाल